प्रेरणादायक व्यक्तित्व। औषधीय पौधों का संग्रह करने वाले पतायत साहू। पतायत साहू का जन्म ओडिशा के कालाहांडी जिले के नान्दोल गांव में हुआ था। पतायत साहू ने अपने घर के पीछे एक दशमलव पाँच एकड़ के ज़मीन में तीन हजार से भी ज्यादा चिकित्सकीय पौधे उगाए हैं। यह काम वे पिछले 40 साल से कर रहे हैं। पतायत साहू आर्गेनिक खेती पर जोर देते हैं। अपने प्लांट में वह कभी भी केमिकल उर्वरक का इस्तेमाल नहीं करते। पतायत साहू दिन में खेती करते हैं और रात में अपने औषधीय पौधे की मदद से वैद्य बन जाते हैं। देश में युगों-युगों से औषधीय उत्पादन और उपभोग हो रहा है। अभी तक हिमालय के पहाड़ी और बर्फीले इलाके ही औषधियों का भंडार माने जाते थे, लेकिन इनके बारे में जागरूकता बढ़ने से अब मैदानी इलाकों में इनकी खेती होने लगी है। औषधीय पौधों की खेती करने और उसके संरक्षण के लिए किए गए उत्कृष्ट कार्य के लिए भारत सरकार ने वर्ष 2023 में कृषि के क्षेत्र में दिए गए विशेष योगदान के लिए पद्मश्री पुरस्कार से नवाजा। पटायत साहू ने कालाहांडी स्थित अपने हर्ब गार्डन को बिना किसी केमिकल रसायन या कीटनाशक के तैयार किया है। यहाँ हर औषधि को जैविक विधि से ही उगाया जाता है। पैंसठ साल के किसान पटायत साहू खुद अपने हर्ब गार्डन का ख्याल रखते हैं। ज्यादातर लुंगी और कंधे पर स्थानीय गमछा लपेटे रहने वाले साहू ने औषधीय पौधों की तीन हजार से अधिक विभिन्न प्रजातियों का पोषण और विकास किया है। उनके दादाजी भी पारंपरिक चिकित्सक थे, इसलिए उनके मन में इन पौधों के प्रति प्रेम था। हालांकि उनके माता-पिता चाहते थे कि वे पढ़ाई करें और कोई नियमित नौकरी करें, लेकिन साहू को स्कूल के बाद अपने दादाजी के साथ घंटों समय बिताना और पौधों के बारे में अधिक जानना अच्छा लगता था। उस समय लगभग साठ साल पहले एलोपैथिक दवा बहुत लोकप्रिय नहीं थी। हमारे गांव में हर किसी को इन पौधों, उनके उपयोग और गुणों के बारे में जानकारी थी। बचपन में यह मेरे लिए एक शौक से ज्यादा था, लेकिन जब मैं बड़ा हुआ तो मुझे पता चला कि औषधीय पौधे ही मेरी जिंदगी हैं, उन्होंने याद किया। अपनी शिक्षा पूरी करने के तुरंत बाद उन्होंने अपने घर के पीछे अपने दादा के पास मौजूद पौधों की प्रजातियों से बगीचा बनाना शुरू कर दिया।
लेकिन उनकी खोज उन्हें न केवल कालाहांडी के घने जंगलों में ले गई, बल्कि ओडिशा और कुछ अन्य राज्यों में भी ले गई। समय के साथ उन्होंने अपने बगीचे को समृद्ध करने के लिए लगभग 3000 विभिन्न प्रजातियां वापस लाईं। अपना पूरा जीवन जड़ी बूटी और हरियाली के बीच बिताने वाले पटायत साहू अपने गार्डन के हर पौधे को अपने घर का सदस्य मानते हैं। इनका पूरा समय अपने एक दशमलव पाँच एकड़ बगीचे में ही बीतता है। इस उम्र में भी पटायत साहू आपको मुंह जुबानी हर औषधि की डिटेल बता देंगे। सर्दी, बुखार, सिरदर्द और त्वचा संबंधी बीमारियों के इलाज के लिए उनके घर के सामने लोगों की कतार बढ़ती ही जा रही थी। उन्होंने इलाज के लिए कभी फीस नहीं ली। इसके बजाय उन्होंने अपने मरीजों की स्वेच्छा से दी जाने वाली सेवा स्वीकार कर ली। उनके परिवार ने उनका भरपूर सहयोग किया है। आज उनका बगीचा एक खजाना बन गया है। साहू के बगीचे में काखरू, मैदा, सर्पगंधा, सांबर सिंह, रसनाजड़ी, तिहुड़ी, भीन, अशोक, लोधरा, बिदंगा और शतावरी सहित कई तरह की वनस्पतियां हैं। इसके अलावा उनके पास भृंगराज, पेंगू, पनीकुसुमा, राजपथ, नागवेल, देबानासन, जलादिम्बिरी और ज्योतिष्मती की पांच किस्में हैं। औषधीय पौधों के ज्ञान को संरक्षित करने और प्रचारित करने के लिए उत्सुक साहू ने दो पुस्तकें लिखी हैं। वे प्रकाशन के लिए प्रतीक्षारत हैं। पुस्तकों में उन सभी प्रजातियों के नाम, विवरण, गुण और उपयोग शामिल हैं जिन्हें उन्होंने उगाया है और जिनके बारे में वह जानते हैं। पतायत साहू द्वारा किए गए उत्कृष्ट कार्य के लिए हम उनके कार्यों की सराहना करते हैं। धन्यवाद।
अगर आपको हमारा यह वीडियो अच्छा लगा हो तो कृपया हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। नए वीडियो के अपडेट के लिए नीचे दिए गए बेल आइकन पर क्लिक करें। चंदन के पौधों की बागवानी। आपको चंदन के पौधे की बागवानी करनी है जो आपको चंदन की खेती करने के बारे से लेकर उसको बेचने तक सारी जानकारी दे सके और आपको हर जगह मदद करता रहे, तो आप कांटेक्ट कर सकते हैं शबला सेवा संस्थान को, जो आपको चंदन के पौधों तो प्राप्त करवाएगा ही और हर समय एक सही मार्गदर्शक की तरह मौजूद रहेगा। आप हमसे किसी भी प्रकार के प्रोडक्ट और कंपनी के प्रचार के लिए हमारे दिए गए नंबर पर हमसे संपर्क कर सकते हैं। धन्यवाद।